So hello friends, I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ईवी मैन्युफैक्चरर के लिए एक थोड़ी मैं कहूँगा कि बैड न्यूज़ है, क्योंकि ईवी व्हीकल्स की जो बैटरीज रहती है उसमें केमिकल रिएक्शन के कारण आग लग जा रही है। जैसे कि पिछले मंथ आपने देखा था एक प्योर ईवी की जो बाइक थी उसमें की उसकी बैटरी में भी केमिकल रिएक्शन हुआ था और उसमें आग लग गई थी। तो आप सभी ने जैसे कि अभी आप मेरी वीडियो में देख पा रहे होंगे, एक और ये Super Eco करके एक कंपनी है, सहारा सहारा जो इसका ब्रांड नेम है, उसकी भी एक गाड़ी में आग लग गई है। एक्चुअली ये जो आग लगी है मुंबई में लगी है कहीं किसी बाइक में। आप अभी जैसे कि वीडियो में देख पा रहे होंगे, जो गाड़ी है उसमें से धुआं निकल रहा है और अचानक ही फिर उसमें से आग निकलने लगती है। सो ये इलेक्ट्रिकल जो गाड़ियाँ हैं और जो उनकी बैटरी है, इनके ऊपर काफ़ी कंसर्न बनता जा रहा है, क्योंकि अभी ये तकरीबन एक मंथ में ये दो इंसिडेंट हो गए हैं। अब इसके ऊपर गवर्नमेंट को कोई ना कोई रूल और रेगुलेशन लेके आना पड़ेगा, मुझे जहाँ तक लगता है, क्योंकि ऐसे जो कस्टमर है जो उसके ऊपर बैठा है उसको कहीं ना कहीं कोई ना कोई नुकसान होता है। अब ये जो महाराष्ट्र में जिनकी गाड़ी जली है, अब ये इसके बारे में पूरा प्रॉपर न्यूज़ बाहर आ नहीं रही है। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जो ये जिन्होंने जिनकी ये गाड़ी थी उनको कुछ ना कुछ इंश्योरेंस रहा होगा या कुछ भी रहा होगा गाड़ी का। गाड़ी तो चलो ठीक है उनको मिल जाएगी, बट कहीं ना कहीं अगर वो उस गाड़ी पे बैठे होते तो कहीं ना कहीं ये बड़ा कंसर्न था, वो कहीं ना कहीं ज़ख्मी हो सकते थे या आग लग सकती थी, कुछ भी हो सकता था। अब गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं चाहिए कि इस चीज़ को रेगुलेट करे और इसमें थोड़ा इंटरफेरेंस करे कि मतलब हाँ, ये जो कंपनी जो इसके पार्ट्स यूज़ करती है, ये लोकल पार्ट्स यूज़ करती है, जो मेड इन चाइना पार्ट्स रहते हैं। आप सभी को जैसे कि पता होगा, जो भी इलेक्ट्रिकल व्हीकल में जो भी उसके जो चिप वगैरह लगते हैं, जो भी उसके पार्ट्स वगैरह होते हैं, जैसे कि कई भी इलेक्ट्रिकल जो पार्ट रहते हैं वो ज़्यादातर जो चाइना से इंपोर्ट होते हैं। अभी हाल ही में जैसे कि आपने देखा होगा, जो ओला की जो डिलीवरी का जो मेन कारण था वो उनका चिपसेट ही था। चिपसेट की शॉर्टेज के कारण ही ओला इतना डिले हुई है, नहीं तो अदरवाइज़ हमारी जो डिलीवरी थी वो I guess कि शायद जल्दी मिल जाती। जितनी भी चिपसेट वगैरह रहती है और बैटरी के कई सारे कंपोनेंट जो रहते हैं, जो चिप्स वगैरह रहती है, सब हमें चाइना से इंपोर्ट होती है। सो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को चाहिए कि जो ईवी मैन्युफैक्चरिंग जो कंपनीज़ है, जो ये न्यू न्यू कंपनीज जो लॉन्च हो रही है, प्योर ईवी, सहारा, इन जैसे कंपनियों पे अब रेगुलेट करे और कहीं ना कहीं कस्टमर की सेफ्टी का भी ध्यान रखें। मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट इंसेंटिव देती है हमें, उस इंसेंटिव को छोड़ के हमारी सेफ्टी की तरफ। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही है। फ्रेंड्स, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि बहुत सारे लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे। सब्सक्राइब करने से थोड़ा मोटिवेशन मिलती है और वीडियो बनाने की और थोड़ा नॉलेज देने की और जो मेरे पास नॉलेज है उसको शेयर करने की। So friends, thank you very much for watching my video and once again thank you for subscribe.